नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल कुमान नीज में दोस्तों हमें एक लेटेस्ट अपडेट लेकर हाजी रहे आपके सामने रिंकू सर्मा हत्याकांट के मामले में दोस्तों जानेंगे क्या हुआ था उस बड़े वाली रात को इस वीडियो के अंदर कर लिजे ऐसी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए तो दोस्तों जानते हैं चस्मदीद बाबू ने इंटर्वी के दोरान क्या बोला दोस्तों इंटर्वी के दोरान बाबू ने कहा मेरा जनम दिन 9 फरवरी को था दस्त को मैंने अपने दोस्तों को पाटी दी थी उस पाट ने जहुट को चाटा मार दिया, बदले में जहाइद ने भी उसे चाटा मारा। आगे बाबु बताता है जगले के दोरा रिंकू सर्मा आकास के बगल में बैठा ह। मैं आकास और राहुल के साथ था तब है रिंकू ने कहा मुझे घर जाना है। लेकिन जैसी गरी में मुड़ा तो पीछे से अहला हुआ कि चाकू लगने के बाद बगदन मचने लग गई और मेरा भाई मुझे लेकर चला गया मा ने घर बर पिटाई लगाए उसके बाद मुझे नहीं पता कि क्या हुआ तो दोस्तो जैसा कि रिंकू सर्मा के माता पिता पहले जे बोल रहे हैं कि ये रंजिस पार्टी वाली नहीं है ये मामला कुछ और है जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं दोस्तो आप हमारे चैनल से बने रहें जैसी कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम जरूर आपको बताएंगे कमेंट करके इस वीडियो में इतनी जानकरी दोस्तो अपनी राय और कमेंट जरूर दीजेगा हमारे कमेंट बॉक्स में हम आपको मिलेंगे अपनी नेक्श वीडियो में धन्यवाद